Language and comprehension. ज़बान या लैंग्वेज जो है इंसान का सबसे कॉम्प्लेक्स हाईएस्ट अचीवमेंट है, इसलिए भी कि सिर्फ इंसान ही इस एबिलिटी को रखता है कि वो रियलिटी को वर्ड्स और साउंड्स के ज़रिए एक पूरा कॉम्प्लेक्स सिस्टम में रिप्रेजेंट कर सके, डेवलप कर सके। Human language is, it goes far beyond from fixed signals and single message. It is like arranging a sequence of signals. Sounds for spoken word, cat has k, a, t sounds. Letters and written words for written language, like C A T are letters. Physical signs for sign language. Okay, whatever, it's always a sign for actually a word. ये ट्रांसमिट एक से दूसरे इंसान को करने के लिए होती है and it ranges from the simple commonplace conveying simple signals to very complex यानी पेचीदा मानी तक जाती है। एक सेंटेंस है जो आपने कई दफ़ा सुना होगा, सिंपल है, I am going to get my hair cut. अब दूसरा देखें, ये गालबन कभी भी नहीं किसी ने सुना होगा, लेकिन वो ये भी बनाते हैं, I am going to get my hair cut because yesterday someone thought I was a girl looking at me from back and my father was annoyed at that. मैं बाल कटवाने इसलिए जा रहा हूँ कि मेरे बाल लंबे हैं, उनको पीछे से किसी ने मुझे देखा और लड़की समझा और मेरे फादर को ये बात अच्छी नहीं लगी। Look how complex it is and आपको कितना बड़ा मंजर पेश कर रहा है। एक सिंपल क्वेश्चन एक बच्चे ने पूछा, उसने दो बड़ों को गुफ्तगू करते सुना कि अगर एक खातून रोज़े से हो और उसका शौहर शॉर्ट टेम्पर या बदमिजाज हो और खाने में नमक ज़्यादा होने पे गुस्सा करे तो वो खातून रोज़े में नमक चख सकती है। तो एक खातून ने दूसरे से पूछा कि क्या ये दुरुस्त है बात, क्यों रोज़े में हम नमक चख सकते हैं? अभी दूसरे ने जवाब नहीं दिया था और उसने कहा सुनी तो है लेकिन मुस्तनद पता नहीं है कि नहीं। तो पीछे से एक बच्चा आया और उसने कहा अगर मेरी बीवी बदमिजाज हो तो क्या मैं भी रोज़ा में खा सकता हूँ? Now this is totally a creative sentence which is coming out of the dialogue between two adults, और इससे एक पूरी डिस्कशन चली। लैंग्वेज के पीछे एक पूरा कल्चरल सीन होता है। लैंग्वेज यूनिवर्सल है, एक ही तरह डेवलप होती है, तो हर कल्चर में, पूरी दुनिया में आज से लेके जब से इंसान दुनिया में आया है एक ही तरह से डेवलप होती है। यानी बच्चा किस तरह अल्फाज सीखता है, इसको हम लैंग्वेज डेवलपमेंट कहते हैं। ये एक नीड है कम्युनिकेट करने की। जो बच्चे डेफ होते हैं वो भी साइन लैंग्वेज इन्वेंट कर लेते हैं दूसरों को कुछ बताने के लिए। हमारे हमारी इतनी ज़रूरत है कम्युनिकेट करने की। हर कोई जो नॉर्मल कैपेबिलिटीज़ रखता है वो लैंग्वेज सीखता है, उसके रूल्स सीखता है और उसको बोलना सीखता है। उसके लिए ग्रामर के बगैर भी हम लैंग्वेज के जो रूल्स हैं उनको समझ जाते हैं। शायद एक आध दफ़ा गलती करते हैं और फिर ठीक होते जाते हैं बच्चे। हर कल्चर में लैंग्वेज है। दुनिया में कोई पाँच हज़ार लैंग्वेजेस हैं जो कि यूनिक हैं, अपनी अपनी जगह पे मुनफरिद हैं, लेकिन एक जैसी भी हैं। एक जैसी कैसी हैं? उन सब में वर्ब्स हैं, नाउन्स हैं, क्वेश्चंस हैं, पास्ट और प्रेजेंट है, यानी माजी है, मैंने किया था, मैं करूँगा, और नेगेटिव्स हैं बताने के तरीके के नहीं का क्या तरीका है, ये टेबल नहीं है, आ, यहाँ नहीं जाना, उसके लिए हर लैंग्वेज में कोई वर्ड है। स्टडी ऑफ लैंग्वेज जो है वो अट्ठारह सौ कुछ में शुरू हुई थी, जब ब्रोका और वर्निक ने ब्रेन में वो एरियाज ढूंढे थे जिसको फ्रंटल और टेम्पोरल लोब में, जिन्हें स्पीच या लैंग्वेज एरियाज कहते हैं, क्योंकि उसमें बोलते हुए भी एक्टिवेशन होती है और पढ़ते हुए भी एक्टिवेशन होती है। ये एक बहुत कॉम्प्लेक्स फील्ड है और इसको साइकोलॉजी में स्टडी किया गया है। साइकोलॉजी में जो स्टडी लैंग्वेज की की जाती है उसको साइको लिंग्विस्टिक्स कहते हैं। ये साइकोलॉजिकल स्टडी ऑफ लैंग्वेज है। चॉम्स्की एक बहुत फेमस नाम है लैंग्वेज के हवाले से। उनका ये ख्याल था कि लैंग्वेज जो है वो जेनेटिकली प्रोग्राम्ड है, जैसे चलना। बच्चा ख़ास एज को पहुंचेगा तो उसका चलना खुद ब खुद होगा, आप नहीं सिखा रहे, उसके अंदर जेनेटिकली प्रोग्राम्ड है, उसके अंदर मौजूद है, वो खुद ब खुद नमूदार होता जाएगा वो बिहेवियर। लैंग्वेज भी इसी तरह है, वी आर जेनेटिकली प्रोग्राम्ड। और वो जो स्किनर वगैरह का ख्याल था कि रीइंफोर्स होता है, वो कहता है पा नी माँ माँ, तो आप कहते हैं शाबाश, तो बच्चा ऐसे सीखता है। ये रीइंफोर्समेंट नहीं है, ये जेनेटिक प्रोग्रामिंग है। चॉम्स्की की बात को बहुत ज़्यादा वक़्त दी जाती है लैंग्वेज के बारे में जितने ख्यालात या नज़रियात पाए जाते हैं। बच्चे ऐसी सेंटेंसेस प्रोड्यूस करते हैं जो उन्होंने कभी नहीं सुने, जैसा कि अभी मैंने आपको मिसाल दी। उसके अंदर मानी ऐसे होते हैं जो उनको नहीं पता। हम अपने इमोशन और एक्ट्स के साथ वर्ड्स जो हैं एसोसिएट कर लेते हैं। बच्चा बहुत जल्दी एक एक्शन को समझ जाता है कि ये गुस्से का है या उदासी का है। मैंने दो ढाई साल के बच्चे को देखा है कि वो उदासी का जो एक्सप्रेशन है उसके साथ एक वर्ड एसोसिएट करते हैं, सैड, क्राइंग।
साइकोलिंग्विस्टिक स्टडी में क्या क्या किया जाता है। इसमें कॉम्प्रिहेंशन यानी understanding of language, speech produce कैसे होती है और ब्रेन में रिप्रेजेंटेशन कैसे होती है अल्फाज की, और हम लैंग्वेज को एक्वायर कैसे करते हैं यानी सीखते कैसे।